नमस्कार, Renuka Rani Singh Mahadev चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। आज मैं एक धनी व्यक्ति की कहानी लेकर उपस्थित हुई हूँ। एक धनी व्यक्ति मरणोपरांत स्वर्ग पहुँचा। उसे अपेक्षा थी कि उसके साथ वहाँ बहुत आदरपूर्ण व्यवहार किया जाएगा, पर जब उसने देखा कि उसके महल के पीछे रहने वाले निर्धन व्यक्ति को वहाँ सर्वोच्च सत्कार दिया जा रहा है तो उसके आश्चर्य का ठिकाना न रहा। उसने चित्रगुप्त से प्रश्न किया, मैं इस व्यक्ति को अच्छे से जानता हूँ। ये जीवन भर फटेहाल रहा और इसे आप इतना सम्मान दे रहे हैं, जबकि मैंने जीवन भर दान पुण्य किए और मुझे अन्य व्यक्तियों की तरह ही समझा जा रहा है। चित्रगुप्त बोले, इस व्यक्ति ने हर रात सरसों के तेल का एक दिया जलाकर सड़क के किनारे रखा है। अब धनी व्यक्ति और कुपित हो उठा और बोला, तब तो आपका व्यवहार और भी पक्षपातपूर्ण है। मैंने हर दिन अपने मंदिर में घी के हजारों दिए जलवाए हैं और सरसों के तेल के केवल एक दिए को नित्य जलाने पर इसका इतना मान क्यों? चित्रगुप्त गंभीर स्वर में बोले, पुण्य धन के प्रदर्शन से नहीं, सार्थक कर्मों को करने से अर्जित होता है। इसके दिए ने उस अंधेरी गली में अनेकों को पथ दिखाया और तुम्हारे दिए केवल तुम्हारी समृद्धि और अहंकार के लिए जले। कर्मों की महत्ता मूल्य के आधार पर नहीं, वरन कार्य की उपयोगिता के आधार पर होती है। इससे हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें अच्छे कर्म करते रहना चाहिए, फल जरूर ही अच्छा मिलेगा। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। जय हिंद, जय भारत।